लगभग बॉलीवुड से चार साल दूर रहने के बाद शाहरुख खान ने ऐसा कमबैक किया कि हर किसी की आंखें फटी की फटी रह गई और हर एस आर के फैंस हुए वो जश्न मनाने लग गया। शाहरुख खान ने चार साल के बाद अपनी फिल्म पठान रिलीज करी सिनेमाघरों में और एस आर के के फैंस ने जो इस फिल्म को सुपर डुपर हिट ब्लॉकबस्टर बना दिया। इस फिल्म ने world time box office collection लगभग एक हज़ार करोड़ का किया। इसके बाद शाहरुख खान ने इसी साल जो है दूसरी मूवी रिलीज करी जवान, एंड जवान की आंधी बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को किस तरीके से तबाह कर रही है हम सब लोगों को पता है। किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि एस आर के की ये फिल्म इतनी ज्यादा कमाई करेगी। सारे रिकॉर्ड टूट गए, सारे रिकॉर्ड धुआं धुआं हो गए, क्योंकि एस आर के की ये फिल्म जो है इतनी ज्यादा कमाई कर चुकी है कि बड़ी बड़ी मूवीजों को रिकॉर्ड इस फिल्म ने आसानी से तोड़ दिए। सबसे पहले तो इस फिल्म ने अपने पहले दिन लगभग एक सौ उनतीस करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कलेक्ट किया। इसके बाद फिल्म का day by day box office collection काफी ज्यादा हाई होता चला गया। एंड फिल्म ने चार दिनों में लगभग पाँच सौ बीस करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कलेक्ट कर लिया है। और ये तो बस शुरुआत है, क्योंकि मैं आप लोगों को बता दूं कि इस फिल्म को बाहर की कंट्रीज से भी काफी ज्यादा प्यार मिल रहा है। आप सब लोगों को पता होगा ट्रिपल आर के साथ भी ये गेम प्ले हुआ था, जिसकी वजह से ट्रिपल आर फिल्म काफी ज्यादा सुपर डुपर हिट हुई थी एंड फिल्म को ऑस्कर भी मिला था। एंड ये सेम चीज जो इस फिल्म के ऊपर भी रूल कर रही है, जिसकी वजह से ये film world time box office collection लगभग दो हज़ार करोड़ का कंप्लीट कर सकती है। बाकी अब आप लोग कमेंट करके बताओ कि आप लोगों ने फिल्म देखी, फिल्म कैसी लगी और फिल्म कितने का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कलेक्ट कर सकती है आप लोगों के हिसाब से।